मैं आपको सर बुलाओं, गुरुजी कहूँ, स्वामी जी मैं क्या कहके संबोधित करूँ आपको एक कारिक्रम में एक प्रोग्राम में गया था मुझे वनों ने कहा कि आज हमारे बीच में गोल गोपा लाया हूँ अच्छा विवेक सर के बारे में हमने सुनाएं कि किसी को बिजनस अडिलिटीड प्रॉबलम हो तो ये पान सेगिड के अंदर जवाब दे रहते हैं जब भाबी जी आपको त्यार रोने के बाद पूछती मैं कैसी लग रही हूँ हर समस्या का समधान होता है तो ये रही मेरी समस्या है है समस्या क्या वाइफ हो में तुम्हारी प्राचीन काल में वाइफ को समस्या कहा जाता था तो हस्बिन को क्या कहा जाता था हस्बिन को कहा जाता था कोई नहीं बुरा वक्त है टल जाएगा हिंदुस्तान में जो बनेगी आलिया उसी को मिलेगा कालिया हम सफेद कुर्टा पहन लेता है ना तो लगता है जिसे बतासा में चीउटा घुचा हुआ है अब जैसे किसी को कहा देंगे मामा जी अराम से समझ में आजाएगा कहें हम बाप के सार ना भोगोल वालो ने दुनो का नाम औलगे रख दिया हम तो आपको धायदे बता दिये थे आप मेंसे कितने अच्छे जरिणा बता दिये कि एकमे की दू में लेकिन यही कोष्चिन यूपी यसी पूछा था और आधा लड़का गलती ठोक या था आ था क्या पूछाता पता है की जादे ठंड़ा टूंडरा में पढ़ता है कि टाइगा में अब लड़का पगलागे लिए हां तुंडरा टाइगा कुँची हो लो रे भाई तुंडरा टाइगा लो टुंडरा टाइगा यहाँ पर वेरी गुड अरे इसमें इमोजी को लिख के भेज रहा है यह इस आपको अहोन ने बतियाने का आदत लगा है इमोजी लिख के भेज देता है अगे लोल कही हो, कोई पड़ेंगे हम इमोजी लड़किया बना बना भेज रही है सो तुंडरा बोल रहे है था आपन फोटो भेज रही है सो और दिखाईया है? अपने एमोजी लिखे मत भजे आप लो अरे जो लिखना लिखिया निए मोजी भेजता है सो यह रहा हमारा हमारा हिए सारे जहां से अच्छा यह हमारा हिंदुस्तान उत्री गोलार्ध में है Northern Hemisphere of the Earth यह हमारा कौन सी रेखा? विस सुवत रेखा अरे, यह क्या हो गया? यह टेक्निकल आदमी नहीं है हम यह नटंकी कर रहा है तेखा पे जितने देश है न वहां के लोग एकदम मंगरेला की तरह काला होते हैं आगे इतना भायानक काला होता है उनको देखकर हिंदुस्तान का अगुगा भाग जाएगा दुलहिन की तो बाते छुड़ी है लेकिन जतना सुन्दर लड़की होती हैं समना बहुत सुन्दर लड़की उन देखेगा जब टेर्टा लारका पसंद करती हैं सा सुन्दर लड़की को बुधी पता नहीं कहा होता है अचली भागवान जो है न सुन्दरता बनाएगा अगर किसी चीज में समय देगे तो दूसरे चीज से समय काटना पड़ेगा तो भागवान जिसको सुन्दर बनाया न सुन्दर लड़की लेके घुमेगा आप देखे ना एकरे देख लिए एस्वरिया राय को सुचरा कोना से भी आ की हूँ अभी से एक बच्चन बताइए हम लोग उस तेम खालिये थे नू हозм्ण और दिखाईए यहाँ अजसरे ओं यतन स्वर सब कास्द मिलेका स्वक्पलिए机 आलिया उसी को मिले कालिया जहा कार्ष कास्मीर में फु dime farming की कली वह वह सम्झागिया वह कोई फिरन लब्ली की जरुवत नहीं है यहां पर शन्मीर के लड़का लड़की सब गोरे होते हैं तो आद नीचे दक्षिन भारत में देखेंगे तो सब जहूंसल मिलता है सब कुछ-कुछ हिरोईन गोरी हो जाती है सब बाल्टी में सब फेरल अबली गोर के में नहा लेगी सब गोर ना हो जाएगी सब सब्सक्राइब भूगोल का नियमें काम नहीं करता है यहां पर साउथ के लोग अले क्यूं होते हैं अब यह सौथ वाले लोग बुरा नहीं मानिएगा और काला होना बुरा क्या हम खूद काला है हमका दूसरे को बोलेंगा हम सपेद कूड़ता पहिन लेता है अना तो लगता के जटना काले रहता है। तो कहे सहां तो हम need । हाँ... आश Capitol Church कंदगें। कशमीर के लोग ग एंके हो पड ten कशमीर के लोग गोरी Всеग हुआ। तो से टो तो रूसवाला होग असび रूस वालन को देखेंगे न, ब्लादीमिर पुतिन को देखेंगे तो लगे का छीलल मुर्गी है अंग्रियस सबको, अईसे कर देता है तो खून दिखने लगता है यहाँ लाल लाल संजा के किने है गया, भूगुल कितना इजी है, न, इजी ने है, बकलोल कोई के इजी नहीं लग रहा इसको सुतल है, आगे बड़े, तो जितने लोग बिस्वत रेखा के करीब वाले हैं, वो होंगे काले, बीवी में रेगी, गोरी, और जो बिस्वत, यह कोई गूगुल का नियम नहीं है रहे बाई, और दिखाए, बास खतम इंडिया का यूपीएसी, उसकी धाई लाग की फीस को हम साड़े साथ हजार में कर दीजे हैं, ऐसे हम लोग को लगता हो का साड़े साथ हजार बहुत कम है, एक लड़की ने कहा कि सार, साम वाले बहच को ना मौनिंग में कर दीजे, हम कहें बावु तो इतना सबके इंडि बालु को किनारे लेकर बेचती थी और बालु भरता था उससे मेरी फीस ले आया है, अबरा हाथ काम गिया, हम कैसे फीस ले लेगे हैं, उसी दिन हमने ये प्रण लिया था कि भारत का कोई भी बच्चा उसके सफलता में पैसा उसकी बाधा नहीं बनेगी, चाहें उसको जि दिन थी निस मुसक्राटाइ खांसा भाव कि अपटना से है ना हमें भी पटना पसंद है अब के पीछे पड़ा को ख्रेशी पहन ऐसा आज तल के फैंस यह दिन ओनी खांसर कर दो दो चौपट रहता है जो सीरियल में समझें मैंने जाथा अच्छा एक चीज़ कभी गौर की ओ सीरियल में ना हिरोईन जो होती है सब यानि जो उसमें वह लीडिंग केरेक्टर में होते हैं आदमी सीरियल में जुन्जूना रहता है अब सीरियल को ध्यान से देखिएगा आदमी का रोल क्या होता है से जैसे सीरियल चलोगा आदमी को सीसा के सामने टाई लगाते दिखाए जाएगा उसकी पत्नी बैग लेके खड़ा रहेगे अगला सीन में ओफिस में लेपटाप खोला है खत्म काम उसका सीरियल खत्म बाकी सब महिला अच्छा तू खाना बनाई है नमक जोगतेगी जा आदमी काम कात्म बस लेपटाप खोलो टाई लगाओ कात्म कानि बाद में आएगा घर देखेगा उका मम्मी अलगे मूँ फुलाई है पत्नी अलगे रही है कि परिशान रहता है तो सीरियल में तुम तुम मेल का करेक्टर देखनों विचारे इसको लिया काई है जाता के बीच में अनाज पिशा जाता है तो सब बेचारा पिशा जाता है इसलिए डेवन से आप लोग हमारी बात को याद रखेगा बेवन से पहले दिन से तुम लोग है तुम कुझ ए ने थामज में आता है तुमारा उमर कितना है अरे अभी तो तुम बोल दिया पूरा क्लास का माहूल का खड़ाप करके रख दिया टैडी दे टैडी दे चो पीछे गुम पीछे पीछे उदर पढ़ने का उमर है पढ़ाई कर ले प्यार मोहबत के लिए सल्मान खान का उमर भी बहुत है और जिसको तुम दिन रात पीछे पढ़ता है ना सल्मान खान बुढ़ोती में उसको दू मिनट में फशा लेगा लड़की खुबसूरत हो और लड़का काम्याब हो प्यार दो मिनट में हो जाता है तुम हम लोग तुम याद रखियो भी यह हम बजरंग बली के बहुत बढ़का वाला है हम रह से हमने इस सब प्यार मोहबत वाला बात नमारा दिमाग जल जाता है यह भारत की संस्कृती है बाबू यह अंग्रेजों की यहां वेलेंटाइन डे होता है जहां हर साल उनके प्यार मोहबत बदल जाया करते हैं अगले साल दूसरे को उलो करते हैं भारत की संस्कृती है यहां एक बार जिन से प्यार होता है साथ जन्मों का रिस्ता निबाने क हम अंग्रेजों के लिए नहीं है किसे जाए ओके वहां फादर्डे मनाओ क्यों करा याद नहाता है मरा फादर को नहीं तुम ममी से पुझे ममी दोजात तेरह में तुम किसके साथ साधी की थी जान डिशूजा उसके बाद विक्टर हम बोले ना लड़का के लिए क्या होना जरूरी है क्या मियाब लड़की के लिए प्यार मुहबत दिल से होता है घंटा दिल से होता है अगर प्यार दिल से होता है तो सारा ब्यूटी पार्लर बंद हो चुके रहते है अगर यार साधी सुधा लड़की नई हर से सुसुराल जाती है तो मेक अप करके जाती है उसको ही पता है भैलू आगे और चार और घूमने की स्वातनता है तो इस क्या मतलब तोड़ी नहीं कि हर जगाँ चल जाएंगे क्योंकि बेडरूम में घूज़ेंगे का अगला इस्टेशन कैंट एरिया है वसंद भिहार जिनके पास इस्टेशन पर उतरने का काड़ नहों अगले मेट्रों में आप जाएंगे नहीं पहुंचाये जाएंगे अधर में भी दिखेंगे महिले हरताल करीगी तो बोलबें नहीं करेगी तुझी सुपनेखा भी तो महिले थी नहीं थी और हम लोग से जादे चरितवान खुद भगवान लचमान थे उनको नहीं पता था कि डिसिप्लीन क्या होता है नक यह काट दिये थे सुपनेखा का नहीं पता है लड़कियों की मेमोरी को लोग मजाक उडाते हैं लड़कियों को आज भी वो बात याद है कि सुपनेखा जो प्रपोज की थी तो ना कट लिया गया कोई लड़की नहीं करेगी प्रपोज उसी समय से डरी हुई है कोई लड़की करतों ते प्रपोज समय नहीं आता है कहां बोलना चाहिए कहां नहीं बोलना चाहिए future तेरे नाम मूवी देखें, मारता है उसको चोट कहां तक चल जाता है, अंदर तक, ले, गाइब हो गया, गजनी देखें, मारता है तो क्या आजाता है, पुरा उसका ब्रेने गड़ बड़ा जाता है, संजा गड़ा गड़ा, ते बहुत खतना है, दूनों ससुरा पिटाया प्यार करने से पहले अंजाम देख लो, यकीन ना आए तो गजनी और तेरे नाम देख लो क्या जरूवत है भया पिटाने की इतना मेहनत से भगवान ने ब्रेन दिया, आप लोग जीवन पर मेहनत करकर के इसमें डाउनलोड करते रहते हैं, कभी फिजीक्स, बाइलोजी, केमेश्टी, कुन लड़की के चकर में फरवा के चलेंगे, का हो गया है, लाइव वाले सब बहुत उसियार है से, यह उदर हसता है से, कईसे हसता है से, पता है, इमो जी बनादेता एपासे, डीजिटल इंडिया में भी हसी नहीं बर्दा सोगा, अग उसियार ने लाल रंग का भावकाल बना दी गईशी, कभभभभभव बहस्यों लेट हो जाता है ना, उसियार बो कटल हो गया आप में से कितने लोग हैं जो बहुत excited हैं आज के session को ले करके तो अब मैं जैसे ही आपको नाम बताऊंगा उनका जो हमारे आज की guest है तो आपका जो excitement level है वो और बढ़ जाएगा यह बताने से पहले कि guest कौन है मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ YouTube के बारे में YouTube में क्या है कि पूरे world की अगर बात करी जाए तो करोडो चैनल है जो अलग-अलग genres में है अलग-अलग categories में है उसमें से दो बड़ी categories है motivation और education पूरे world में जो world का number one motivation channel है वो मेरा है और जो world का number one education channel है किसी independent creator का वो उनका है जो कि हमारे guests है उनके 17 million से ज़्यादा subscribers है प्लीज गेव एन इनर्जाटेक और वेल्कम तू दा वान एन अल्ली खान सार इससे पहले कि audience आपसे कुछ पूछे या interact करें मेरे माइंड में क्वेश्चन है आपके लिए जो बच्चे है वो आपके इतने दिवाने क्यों है इतने पागल क्यों है आपके पीछे मतलब मेरे comment section में भरा पड़ाता खान सर कभाएंगे खान सर कभाएंगे मतना इससे क्या जादू कर दिया आपने बच्चों के ओपर यह सवाल आपसे भी पूछते हमारे पे इतना कमेंट है इतना मेरे तो ओफिस में लोग चले आएंगी सर कभ जा रहे हैं क्यों कर तो एग्जेक्ट है वहीं पढ़ाना है ह तो हम लोग का मेन है कि बच्चों को जो जरूवत रहती है कि अगर लड़का पढ़ने आया है इसके मन में कोई डाउट न राजा हम उसको कहते हैं कि हम तुमें पढ़ा रहे हैं दू है तो भूल के दिखाओ याद जर गे नहीं है प्लास आप जिस प्राइस पॉइंट पर भूल करे खाओ है खाओ है फींडीयन कंप ऐघ्षरी उसके प्राइव है यह खाओ है करे guruda khrina, उस नहीं है प्ला भांके खाव सही है, और एक यहा है कर दो के शेवतर ही घ्यान के बचल्चर तो एक दिन में हम चार पांच वीडियो बनाएं एक हमको कुछ आता आज भी नहीं आता इतना तो हम देख के कैमरा उम्रत हम कन्फूज हो गएं बापरेश तो हम एक ही दिन में वीडियो शूट किया पढ़ाने वाला टॉपिक था हमको उसके बाद कभी वीडियो एक ही बार सूट कर लिये और एक जिनका कैमरा वगर था में पास कैमरे भी नहीं थे उस ताइम और कैमरा 35,000 था तो छे महीना इसी में लग गया जो पॉइंच जाएग तो उनके कैमरे से सूट किये उन्होंने कोई चार्ज लिया उसके बाद हम छोड़ी दिये लोग डाउन लगा तब हम कैया आप कैसे पढ़ाएंगे तो एक दिन दो दिन करते करते आचानक लंबा हो गया तब हमको लग याद आया कि हो हो मेरा एक चैनल भी है वह पर तो उस मतलब जो एंटेइन्मेंट चलता रहता है ये बात हम दिखे जब हम गुलाम थे नम तो अंग्रेजों ने एक चाल चला था कि भारत को हम फीजिकली गुलाम रखेंगे सो दोसो साल मेंटली हजार साल कर देंगे उन्होंने पढ़ाई का मॉडल चेंज कर दिया उन्होंने ऐ अगर लड़का आपके सम्झाने के बाद डॉट रह गया तो इस आपकी गलती है लड़का हमसे पूछता है सर इतनी भीड़ है आपके पास तो करें सर डाउट कैसे पूछे हैं हम करिया तो रखाएंगा वाज बचे तब न बुचेगा तुम अपूछेगा तूम डाउट के अंदर अंदर जो आपके चैनल की ग्रोथ हुई है जैसे आप खुद ही बता रहे हैं के लॉक्डाउन के टाइम पे आपके 30,000 के करीब सब्सक्राइबर्स थे आज की डेट में 17,000,000 है और मेरा एक क्वेशन और है इससे पहले के थोड़ा कम कर देते क्योंकि कोई लाइन ही नहीं है वैसे तो बोलने को तो आप कुछ भी बोल दो कितना भी बोल दो हुई है कॉंट्रोवर्सी बहुत बार अच्यूली बच्पन से उपको फॉज में जाना था और फॉज बालों के लिए यह सब माइने नहीं रखता उसको करना है मतलब करना है तुम सामने कुछ भी रहो ड़जन्ट मैटर और मैंने यूट्यूब पर देखा कुछ वीडियो में कि आपका जो इंसिट्यूट है वहाँ पर आज से कुछ साल पहले कुछ बम गिरे थे मैं समझ पा रहा हूं कि आपके अंदर जो अटिट्यूड है कहां से आ रहा है क्योंकि आप बच्पन से ही फॉज में जाना चाहते थे तो आप जंग के मैदान में ही खड़े है एक तरीके से इसे बस फर्क यह है कि आपके हाथ में कलम है, हतियार नहों करके, हतियार से एक अद्मी की जान जा सकती है, कलम से बहुत ताकत होता है, सिक्षा एक ऐसा हतियार है, हर कूरितियों से लड़ सकता है, हर तरह की समस्याओं से, और यह कैसा हतियार है, मेटल डिटेक्टर में भी मेरा कोश्चन यह है कि अभी प्राइवेट ओगनाइजेसंस में पीटिने का पनिस्मेंट का ये सिस्टम जो है खातम हो गया है हम आपके वीडियो में देखे हैं सब काप बड़ा सा रोल रखे रहते हैं पुलिस वाला लाठी है और स्टेज पर बुला के बच्चों को उसे से धुनाई सुरू कर देते हैं मस्त एकदम से तो सार मतलब की बच्चे मतलब की डरते नहीं आपसे और इस तरीके से कैसे कनेक्टेड हैं आपसे हैं और एक और कोस्टन सार यूपीसी का जो आप अपना ब पूरा कंप्लीट करो अपने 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 एक मोटिवेशन है क्योंकि जब सजा देने की बात आगी न तो वह भी बहतरी न थंग से होगा इसे थोड़ी होगा कि बस एक यह चीज बहतरीन धंग से होगा और डर का होना बहुत जरूरी है यह डर भी अपने अपने मोटिवेशन है क्योंकि जब आपके अंदर एक थोड़ा सा डर रहे ना तो डर के भागिये मत एक ऐसा डर जिसको आप लगे कि नहीं थोड़ा सा और करने की जरूरत है फिर तो यह हम इसको क्रॉस कर जाएंगे आप तो लड़कों के अंदर यह डर बनाना भी जरूरी रहत और यह बात यूपीएसी वाले की जो आपने बोला बहुत सारे लड़के वेट कर रहे हैं यूपीएसी क्योंकि 2.500,000 फीज सारे लोग एफोर्ट नहीं कर सकते हैं और हमारा वही रहता ही हम तो जादे तर हमारे स्टूडेंट देगे तो किसी के रिक्सा वाला सबजी वाल और यही लोग इनको रही रुपीया इनके पूरी संपत्ती नहीं होती है फीस कहां से भरेंगे वाप उसके रहेंगे कहां से तो ओल ओबर इंडिया से कश्मी से कन्या कुमारी तक गरीब से गरीब भी लाड़का उसको पढ़ सकता है यही कुछ हजार रुपीय मन्थली 12-14 साल का पड़ेगा खतम हो जाएगा इतना महीं है यह जो डंडे वाली बात इनोंने कहीं यह सच है मतलब आप सच में एक डंडा रखते हो हो और मारते हो हां कि मतलब कोई लड़की छेड़ता है या ऐसा कोई बी उल्टा बल्टा का रहा है कुछ भी गलती करेंगे तो पिट अना तो न को फीक्स है एक थो कोई मतलब विधायक जी थे उनके लड़का को पीट दिया तो चला है दलबल लेके अपना उसने घर पर नहीं बताया था कि सर ने पीट ऐ बस बोल दिया कोचिंग में पीट बात मैं पता चला हम पीटे हैं तो उसके पीता जी मेरे सामने और सबसे बड़ा डर क्या है आप दोनों का फौजी को डरे नहीं लगता है अब बाकी अफसार से पुछी है आज के सेशन से पहले कोई डर नहीं था लेकिन अब मुझे इनकी डंडे वाली कहानिया सुन करके डर लग रहा है कि कहीं मैंने गलती से कुछ बोल दिया और इनोंने कहीं पीछे कुछ रखा हुआ है और यहीं आ करके अगर अगर इनोंने मेरी पिटाई कर दी तो बहुत बुरा हो जाएगा तो इसलिए हमको थोड़ा दर लग रहा है आपक डिली इते 7 घंटे क्लासे सो हैखाय है सहसाथ गंटे अभी कुछ पार हमारे स्टाफ परिशान रहते हैं हम तेर दो बजे सोते वाटे शुबच छे बजStいきます परिशान रहते हैं य। उतना क्यों करते हो खुझ ने पिषया और मैजना इसी पटाका म具 दोव हाल ना ? कोईर की उन परिव नेको वाटित उप्छे साथ लगना बढ़ता है कि आपने मुझे हाने का मौका दिया अब तक मैंने आपको सिर्फ फोन या लैपटॉप में देखा है दोनों को आज फर्स टाइम लाइव देख रही हूं तो बहुत अच्छा लग रहा है तो मेरा कुशन यह है आपसे जब हम लाइफ में कोई डिसीजन लेते हैं हम यह पर्टिकुलर चीज करनी है और क्योंकि हमंकि यह में दिसीजन लेते हैं तो हमारी आदत है कि पहले हम चाट ? अगर कुई हमें कहा देता हूं कि यह बैकार दिसीजन ने मत कर तो हमारा माइन कहीं डाइवर्ट होने लगता है और उसकी वज़े से हम अपना डिसीजन चेंज कर देते हैं तो मेरा कुशन यह है कि कैसे हम अपने डिसीजन पे स्टिक रहे कैसे हम जो दूसरे के ओपीनियान उनको अफेक्ट ना होने दे अपने उपर दूसरे से सला लेने से पहले एक बार खुद उस पर रिसर्च कर लेना चाहिए ताकि आप सामने वाला क्या सला दे रहा है आपको समझ में आना चाहिए यहाँ पर कई बार ऐसे होते हैं कि दूसरे वाले को experience होता है तो अगर आपको पहले से idea है उसके बारे में आप बहतरीन ढंग से research की है कि क्या इसमें प्लस पॉइंट है क्या निगेटिव है उसके बाद आप किसी से सला लेने जाहिए इनकि मुन में आपको आरेंडी करना पड़ता है संग्या किने और जिंदगी हो या गाड़ी जीतेगा वही जो टाइम पे गार चेंज कर रहा है तो डिसीजन चेंज करना बहुँ ज्यादे गलप नहीं है इन्होंने बहुत अच्छी बात कही है और मैं इसी बात पे त्वड़ा सा और अड़ आड़न करूंगा जो बातं है, डिपेंड यह करता है कि वो गोल रहा है उसका स्षेर्छ करनी है कि और पिर क्रोपिय। अलग मैं भी हो सकता है jgebra और वह सेम भी हो सकता है सर मेरा कोस्टिन दोनों से है आप से हाउ टो डिल प्रोक्रास्टिनेशन एंड लेजिनेस हमारा ब्रेन यह बहुत आलसी टाइप का इसको आराम खोजना पसंद है थोड़ा सा भी इसको आराम के और लेकर चलेगा ना तो फिर उधरी रहेगा आप सोचेंगे दस मिनट आराम क उसके हिसाफ समझ चल आपका मन कर रहा है तो सब देख लेतने हैं कोई नोटिफिकेशन आया आप कोई काम कर रहें क्यों पहले काम कर लिजिए बाद में देखेगा नोटिफिकेशन आप हाभी मत होने दीजिए हाप अगर आप मांच मिनट भी थोड़ा सा लूच पड़े ना थोड़ा सा कमर सीधा कर लेता है दो घंटा बरबाद कर दिया आपको हाभी मत होने दीजिएगा उसको अपने उपर प्रो attractination को तोड़ने का एक ही तरीका है सबसे छोटे लेवल पर ले आगर कि उस गोल को तोड़ दो यानि वो गोल भला है उसको breakdown करो उसके सबसे पहले step क्या है जैसे गाड़ी चलाना सीखना है उसको सबसे पहला step क्या है अगर घर में कोई नहीं है सिखाने वाला या सिखाने वाली तो बाहर जा करके जो गाड़ी का driving school है उदर जा करके पैसे दे दो अब फस गए ना तो फसा दो अपने आपको दिमाग ये लगाओ कि अपने आपको कैसे फसाया जाए जब हम फस जाते है ना तो फिर हमको वो काम करना ही पड़ता है then there is no looking back जब तक आप सोच रहे हो तब तक सोच रहे हो उसको बोलते है paralysis of analysis कि आप सोचते चले जा रहे हैं अपने mind में मैं यह करूंगा वो करूंगा वो करूंगा और procrastinate हो रहा है वो चीज़ टलती चली जा रहे है तो उसको छोटे चोटे चोटे लेवल पर breakdown करके उसको कर दो that is number one और जैसे करना शुरू करते हो कोशिश करो कि उसको जब तक क्या आप सही से नहीं कर लेते हो उसको छोड़ना नहीं है तो आपकी laziness भी खतम हो जाएगी कई लोगों तो हमने थे कहा है जो सबता में कुछ भी नहीं करता हूँ भी Sunday को आराम कर रहा है वैसे कहा भी जाता है कि अगर कोई काम आपको करवाना है न तो ऐसे किसी इनसान को दो जो बिजी है ऐसे आदमी को मद्दोच उखाली है यह परफेक्ट लिग्या किसी को भी आप दिखेगा जिसको आप कहते हैं कि मतलब ठीक ठाक आप समझते हैं कि नहीं यह बहुत आगे वह एक काम को खतम करने काँ कभी आरम नी करे की काम खतम हुआ उसको लगे यह जाए क्षडम होगी आप दूसरा करना चीज़हर वही जिसको बिखिएग एक एक खतम होगे आर आ अर आराम करना चीज़ह तक यह जजिए नहीं लैब अकरी सास तक सब यह पर सब हिंदी में पूछते हैं इंगलिश में पूछते हैं मोच्पूरी में पूछाँ जॉन भासा ठीक लागे तौने में पूछता हुआ जॉन पूछते हैं कि जिसे अमनी के पढ़ाई करें इसन तो कभी गभी डेली टार्गेट्स जो ला ओ कंप्लीट न ओला अग हमेशा रहा तो वो कम कई से गरल जाए दिखे टार्गेट्स को न हम लोग को एक अपने हिसाब से पहले फिट करना चाहिए ऐसा नहीं कि दूसरे किसी इंसान को देख के हम टार्गेट्स कर ले कोई लड़का आठ घंटा पढ़ रहा है कोई पहली बार अभी पढ़ना ही च करते हैं लोग पहले दिन अठा लीजेगा ये कुंटल तो हार्ट अटेक हो जाएगा तो वो धीरे धीरे टार्गेट्स सेट किजिए और अपनी छंता को भी देखिए हर इंसान की छंता अलग है कंगारू को देखके हाथी चलांग मारेगा पहर तोड़के बढ़ जाएगा अब संदीर का मोटिवेशन देखके इसका मतलब क्या कि ट्रेन के आगे खड़ा हो जाएगा धगेल देंगे तुमको हाला कि ऐसा कर देते हैं लेकिन ऐसा करिएगा लोग नहीं छंता पता होना चाहिए आपके अंदर एंजाइटी हो रही है कि मैंने कर तो लिया है आप यह कि मैंने कुछ भी नहीं किया है कि दे आप यह कर लिया कि एक अच्छे स्टूएंट हो क्यों कि बहुत सारे सुटेंट्स ऐसे उनको पढ़ने के नाम से उनको हो फैप अम पाड़ लिया दिन में म्हानो आठ गॉंटे का आपड़ेट क्यों च्शे पर लिया तो आपको आट यह तो अच्छी quality है ना यह तो एक brilliant student की quality है क्योंकि anxiety उसी को होती है जो care करता है जिसको परवा है उसी की तो anxiety होती है जैसे माँ को अपने बच्चे के जैसे माँ को अपने बच्चे को ले करके anxiety होती है कोई बात नहीं edit कर देंगे इसको हम जैसे एक माँ है उसको अपने बच्चे को ले करके anxiety होती है थोड़ी सी भी तबच्चा ठीक भी है डॉक्टर को नहीं होती है क्योंकि माँ को उस बच्चे से प्यार है तो that means कि आप अपनी पढ़ाई को ले करके serious हो इस वज़े से आपके इंदर anxiety हो रही है which is normal जहां पर प्यार मुभबत होती है वहां पर थोड़ी बच्चे से प्यार है तो होती ही है ना समझ रहे हूं ना मैं क्या कहना चाह रहा हूं आप लोग समझ रहे हूं ना मैं कहां जा रहा हूं जब वो किसी और से बात करती है तो anxiety होती है ना आपकी स्टोरी हमने सुनी थी तो एक टाइम आया था जब आप गंगा किनारे जाके बैठ गये थे उस समय आपको कुछ समझ नहीं आ रहा था तो उस समय मतलब आपने ये आपकी सिजन कैसे लिया कि अब आगे नहीं यहां से वापस जाना है रास्ता ही नहीं था घर जाने के लिए अट लीश्ट नबवे रुपए चाहिए थे जब चालीस रुपए थे कैसे घर जाते हैं और हम गंगा की किनारे चुपचा बटे बटे हम कहीं कि अब बहुत टेंसन हो गया अब घर जाना चाहिए रूम पे तो किराए की रूम पर या अदमी सारे लोग रहते गया पर तो रूम लॉक हो गया था तो खटकटाए तो उपर से गुस्टा से बोले जो ओनर थे क्या ताइम हो गया है तो नो दस बज रहा हो गाड़ी देखिये तो देखिये तो दो बज़रा था रात का दो धाई बज़ गया था तो होता है कई बार ऐसा समय आएगा कि लगेगा जैसे अब कुछ नहीं हो सकता है तो इससे घबराना नहीं है कभी-कभी गु जो औरों के अंदर नहीं है तो वो मैं जानना चाहरा हूं कि वो ऐसा क्या था जहांसे कि आपका दिमाग यहां तक सोच पा रहा है कि मैं पूरे इंडिया में इतने बड़े लेवल का चेंज लेकर कर के आ सकता हूं यह सोचना ही बहुत लोगों के बसका नहीं है कि अद्सा कोई सो इसे काम करता हैं हम सभसे कष्च करते हों सके किषम करते हैंगCK करशने सोच रूपय यह सब्सक्राइब कर्या करणा के लिए चाहिस आहिए उन्हार, यह सजिस करते हैं